आप बहुत ही इस तेज तड़पती गर्मी के अंदर बड़ी संख्या में आए हैं। इससे सिद्ध होता है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति और अपने लोकप्रियता प्रिय नेता माननीय amit shah जी के प्रति आपका कितना श्रद्धा का भाव है। मैं आपकी इस भावना का बहुत ही हार्दिक सम्मान करता हूं और आपके बलबूते पर ही मंच पर जो लोग बैठे हैं इनको मंच पर बिठाने वाली आप ही वो ताकत हैं जिसके भरोसे कोई मंत्री है, कोई विधायक है, कोई और जनप्रतिनिधि है। मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगा, कोई परिवार ऐसा नहीं है जिस परिवार को माननीय प्रधानमंत्री की योजनाओं का लाभ नहीं मिला हो। मैं परिवार की बात करता हूं, एक भी परिवार शायद ऐसा नहीं मिलेगा और एक भी व्यक्ति 10 साल से ऊपर का ऐसा नहीं मिलेगा जिसको कोरोना काल में माननीय प्रधानमंत्री ने उसके जीवन की रक्षा नहीं की हो। किसी को किसान सम्मान निधि मिलती है, किसी को ऑक्सीजन का सिलेंडर मिला है, किसी को पेंशन मिलती है, किसी को सम्मान की और चीजें मिलती हैं। प्रत्येक क्षेत्र के अंदर 100 से अधिक योजनाएं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश हित में, समाज हित में, गरीब, मजदूर, किसान, महिला, युवा और आम आदमी के लिए लागू की है। हमने तो 10 साल में उन योजनाओं को लागू करके देखा है, जन जन के बीच जाकर के देखा है। इसलिए मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, ये congress और दूसरी पार्टियां हैं, इनका दोगला चरित्र केवल एक ही बात इनके मन के अंदर है कि जो लूट करके खाते थे देश को, देश के प्रधानमंत्री राजीव गांधी खुद इस बात को कहते थे कि मैं दिल्ली से रुपया भेजता हूं, 15 पैसे गांव में भेजते हैं। आपके पड़ोस भिरानी में एक कार्यक्रम के अंदर एक भाषण में राजीव गांधी ने यह बात कही थी, वो 85 पैसे बीच में खाने वाले लोग अब उनको वो पैसा नहीं मिलता है। नरेंद्र मोदी जी दिल्ली से 1 रुपया भेजते हैं तो आपके गांव में 1 रुपया पूरा का पूरा आकर के मिलता है, उसमें से एक पैसा कम करने की क्षमता किसी व्यक्ति के नहीं है। इसलिए मैं आपसे निवेदन करूंगा, दो साल, 10 साल congress के 2004 से 14, आज congress के लोग कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने ईडी हमारे पीछे लगा रखी है। साथियों, 2004 से 14 ईडी congress की थी, पुलिस congress की थी, इनकम टैक्स congress का था, सीबीआई congress की थी और सीआईडी congress थी। और इसके बाद इनके 6-7 मंत्री जेल में पड़े थे, बहुत से नेता जेल में पड़े थे। इनसे पूछो उस समय मनमोहन के नेतृत्व के अंदर तुम्हारे नेता जेल में क्यों गए? इसलिए बहाने बनाने वाले लोग प्रकार प्रकार के तरह तरह की बातें बनाते हैं। मैं आपसे एक निवेदन करूंगा, भारत के अंदर नहीं पूरी दुनिया के अंदर एक नंबर नेता आज यदि कोई है, विश्व का सबसे लोकप्रिय नेता, वो नरेंद्र मोदी है।
दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कोई है वो भारतीय जनता पार्टी है, और सबसे बड़ा सशक्त गृह मंत्री यदि कोई है वो आपके पास है। तो मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा कि आने वाली 25 तारीख को आपका एक एक वोट पड़ना चाहिए। आपके पड़ोस में राजस्थान, वहां 25 की 25 सीट भाजपा जीत रही है। और मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, congress के लोगों की आदत है, नारनौंद में जाके कहेंगे कि भाई आदमपुर के अंदर हम जीत रहे हैं, आदमपुर वालों को कहेंगे हम उकलाना में जीत रहे हैं, उचाना वालों को कहेंगे हम यहां जाकर के नलवा में जीत रहे हैं, लेकिन वहां नलवा में पूछे तो कहेंगे हार रहे हैं, उकलाना में पूछो तो कहेंगे हार रहे हैं। तो दूसरी जगह जाकर के कहने वाले लोग कभी टिक नहीं पाएंगे। आपके पास एक ईमानदार छवि का अनुभवी नेता लोकसभा में भेजने के लिए माने प्रधानमंत्री जी ने उनको भाजपा का कमल देकर के भेजा है। तो मैं, मेरा आपसे आग्रह है, देश प्रगति के पथ पर है, लोग उसको रोकना चाहते हैं, प्रगति के रथ को रोकने की ताकत किसी में नहीं होगी। आप अपना एक एक वोट खुद डालें, अपने पड़ोसियों को डालें, अपने मित्रों का डलवाएं। मैं यही आग्रह करना चाहूंगा। हमारी बहनें, जब हमारी मीटिंग चल रही थी इस बारे की भाई अधिक से अधिक लोग आने चाहिए, तो मैंने निवेदन किया आप माताओं का आह्वान करें। आज पुरुषों के बराबर मेरी बहनें बैठी हैं। मैं आपका सभी भाइयों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। धन्यवाद। भारत माता की, भारत माता की। धन्यवाद। जय भारत।